आरपीएफ रेलवे पुलिस ने एक बड़ी सफलता हासिल की है जब उन्होंने बिल्ली के बच्चों की तसक्री करने वाले एक गिरोव के एक सदस्य को गिरफतार किया है। गिरफतार व्यक्ती के पास से 17 विदेशी बिल्ली के बच्चे बरामत किये गए जिन्हें भोपाल से पटना बिना टिकट के ले जाया जा रहा था। आरपी एफ रेलवे पुलिस ने तेचतर रार कारवाई करते हुए तसकर को गिरफतार किया और बिल्ली के बच्चों को रेलवे पुलिस ने अपने कबजे में कर लिया। बिल्ली के बच्चों को RPF रेलवे पुलिस ने रक्षा NGO अवंशिका गुपता को सौप दिया है जो उनकी देखभाल करेगी यह एक आदमी भुपाल से पतना गैर कानूनी रूप से बिना टिकेट के 17 बिल्ली के बच्चे अलग-अलग साइस के जोले में बुरा कैद करके उनको लेके जा रहा था बेचने के लिए तो जी आरपी ने पकड़ा था उन्होंने हमें बताया और फिर हमें सुपोर्ड किया है उन्हें यह कहां से कैसे बच्चे हैं यह पर्शन कैट के बच्चे हैं कुछ एक महीने के बच्चे हैं और कुछ तीन महीने के हैं कुछ दो महीने के अलग-अलग साइस के बच्चे है और इनको एक तरह से कईये तसकरी की लिये ले जाए था है हां तसकरी की जा रही थी इंको बेशने के लिए पाइसे कमाने के लिए और ग्यर कानूनी रूप से की जा रही थी बिना कोई कागवस, बिना कोई सर्टिफिट, बिना कोई medical approval के बिना टिकेट के वो लड़का लेके जा रहा था और उसने ये भी बताया था जी आरपी वालों को कि वो अक्सर ऐसा करता है आरपी एफ रेलवे पुलिस की कारवाई से पशु तसक्री के एक बड़े रैकेट का भंडा फोर हुआ है गिरफतार व्यक्ती से पूच्ताच की जा रही है और गिरोग के अन्य सदस्यों की तलाश जारी है आरपी एफ रेलवे पुलिस जानवरों की तसक्री पर लगातार नजर रख रही है और ऐसे अपराधों को रोकने के लिए कदम उठा रही है बिल्ली के बच्चे अब सुरक्षित हाथों में है और उन्हें वो देखभाल मिल रही है जिसकी उन्हें जरूरत है आरपी एफ रेलवे पुलिस की त्वरित कारवाई ने इन निर्दोश प्रानियों की जान बचाई है